हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे मौंक मोट के बारे में ये एक पावफुल तरीका है जो आपको अपना फोकस और प्रोड़क्टिविटी बढ़ाने में मदद करेगा आजकल की बिजी लाइब में हमें अकसर सोशल मीडिया, नोटिफिकेशन और छोटी मोटी चीज़ें डिस्ट्रैक्ट करती रहती है मौंक मोट का मदलब है इन सब डिस्ट्रैक्शन को साइड में रखना और कुछ टाइम के लिए पूरी तरह से अपने गोल पर ध्यान देना बिल्कुल एक मौंक की तरह, इससे कैसे शुरू कर सकते हैं, चलिए देखते हैं स्टेप बन, अपना एक गोल चुनिए, आपको किसी प्रोजेक्ट पर काम करना हो, कोई नए स्किल सीखनी हो या अपनी हेल्थ इंप्रूब करनी हो, जो भी हो आपको एक क्लेर गोल रखना है, जिसमें आप फोकस कर सकें स्टेप टू, डिस्ट्राक्शन्स को हटाएं, मौंक मोड में सबसे जरूरी है कि जो भी आपका ध्यान भटकाता है, उसे दूर रखें, इसका मतलब है, अपने फोन को साइलेंट मोड पर रखना, सोशल मेडिया पर लॉग आउट करना, या एक शान जगा पर बैटना, जह आप सिर्फ एक घंटे के लिए बिना किसी डिस्ट्राक्शन के काम करते हैं, तो भी काफी फर्क पड़ेगा, स्टेप 4, छोटे ब्रेक ले, पूरा फोकस करना जरूरी है, लेकिन छोटे ब्रेक लेना भी उतना ही जरूरी है, ताकि आप ठक ना जाएं, लेकिन ध्यान रहे कि ब्रेक्स के दोरान भी आप अपनी डिस्ट्राक्शन पर ना जाएं, उस वक्त आप थोड़ा वॉक कर सकते हैं, या मेडिटेट कर सकते हैं, ताकि आप फ्रेश फील करें, मौंक मूट का मतलब परफेक्ट होना नहीं है, बलकि अपने आपको टाइम देना है, ताकि आप सही प्रोग्रेस कर सकें, जब आप डिस्ट्राक्शन को हटा कर फोकस करते हैं, तो आप देखेंगे कि आप कितना कुछ अचीब कर सकते हैं, तो क्या आप रेडी हैं मौंक मूट को ट्राइ करने के लिए, और अपना फोकस अनलॉक करने के लिए, कमेंट करके बताएं कि किस चीज़ पर काम करना चाहते हैं,